Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को ईंधन अथवा fuels के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ईंधन क्या होता है अथवा ईंधन की परिभाषा जान लेते हैं। तो ऐसे पदार्थ जो दहन पर ऊष्मा उत्पन्न करते हैं ईंधन कहलाते हैं। मतलब वह सभी पदार्थ जो जलने पर ऊष्मा देते हैं, ऊष्मा पैदा करते हैं, ईंधन अथवा fuel कहलाते हैं। तो ईंधन वह पदार्थ होते हैं जो जलने पर ऊष्मा देते हैं, ईंधन होते हैं। जैसे कौन-कौन से? लकड़ी, कोयला, केरोसिन, केरोसिन यानी मिट्टी का तेल, डीजल, पेट्रोल तथा एलपीजी या इसी को अंग्रेजी में लिक्विड पेट्रोलियम गैस या liquefied petroleum gas बोला जाता है, नहीं तरल पेट्रोलियम गैस। तो पेट्रोलियम पदार्थ के बारे में यदि डिटेल से जानना है तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जा कर के देख सकते हैं। तो इस प्रकार से लकड़ी, कोयला, मिट्टी का तेल, डीजल, पेट्रोल आदि सभी जलने पर ऊष्मा देते हैं, इसलिए इन्हें ईंधन कहा जाता है। तो चलिए अब ये जान लेते हैं कि ईंधन कितने प्रकार के होते हैं अथवा ईंधन का वर्गीकरण समझ लेते हैं या क्लासिफिकेशन ऑफ fuel के बारे में जान लेते हैं। तो ईंधन को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है। पहला उत्पत्ति के आधार पर या मूल रूप के आधार पर, और दूसरा है भौतिक अवस्था के आधार पर। तो उत्पत्ति के आधार पर ईंधन को दो भागों में बांटा गया है। नंबर एक प्राकृतिक ईंधन अथवा इसी को कच्चे ईंधन भी कहा जाता है या इसी को आप प्राथमिक ईंधन भी कह सकते हैं। और दूसरा इसी के अंतर्गत आता है निर्माणित ईंधन अथवा इसी को शोधित ईंधन भी कहा जा सकता है या इसी को आप द्वितीयक ईंधन भी कह सकते हैं। फिर अगर भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधनों को देखा जाए तो भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधनों को तीन भागों में बांटा गया है, ठोस ईंधन, द्रव ईंधन और गैसीय ईंधन। तो चलिए इन सब को एक एक करके समझा देते हैं। तो पहला है उत्पत्ति के आधार पर अथवा मूल रूप के आधार पर ईंधन कितने प्रकार के हैं। तो उत्पत्ति अथवा मूल रूप के आधार पर ईंधन दो प्रकार के होते हैं। ईंधन को दो भागों में बांटा गया है। नंबर एक प्राकृतिक ईंधन अथवा इसी को प्राथमिक ईंधन कहा जाता है और नंबर दो है निर्माणित ईंधन अथवा इसी को द्वितीयक ईंधन भी कह सकते हैं। तो पहले प्राकृतिक ईंधन अथवा कच्चे ईंधन अथवा प्राथमिक ईंधन क्या होते हैं ये जान लेते हैं। तो प्राथमिक ईंधन अथवा प्राकृतिक ईंधन किसे कहा जाता है समझ लेते हैं। तो वे ईंधन जो मूल रूप में ही ऊष्मा उत्पन्न करने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं प्राथमिक ईंधन कहलाते हैं। मतलब वे ईंधन जो उसी रूप में उपयोग में लाए जाते हैं जिस रूप में वे पृथ्वी पर पाए जाते हैं, यानी जिस रूप में वे पृथ्वी पे हैं उसी रूप में अगर उनका प्रयोग किया जाता है तो उन्हें प्राकृतिक ईंधन अथवा कच्चे ईंधन अथवा प्राथमिक ईंधन कहा जाता है।
उदाहरण के रूप में अगर देखा जाए उदाहरण को, तो कोयला है, लकड़ी है, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक ईंधन होते हैं, क्योंकि इन्हें उसी रूप में जलाकर ऊष्मा प्राप्त की जाती है जिस रूप में, यानी मूल रूप में ये पृथ्वी पर पाए जाते हैं, उसी रूप में जला करके इनसे ऊर्जा प्राप्त की जाती है। इसीलिए इन्हें प्राकृतिक ईंधन अथवा कच्चे ईंधन अथवा प्राथमिक ईंधन, अंग्रेजी में कहें तो प्राइमरी फ्यूल्स या नेचुरल फ्यूल्स या रॉ फ्यूल्स भी बोला जाता है। तो इस प्रकार से ये हो जाएगा। अब उत्पत्ति के आधार पर अथवा मूल रूप के आधार पर दूसरा भाग है निर्माणित ईंधन अथवा शोधित ईंधन अथवा इसी को द्वितीयक ईंधन भी कहा जाता है। तो वह ईंधन जो प्राथमिक ईंधनों में भौतिक या रासायनिक परिवर्तन करके प्राप्त किए जाते हैं, यानी जो प्राथमिक ईंधन हैं उनमें भौतिक अथवा रासायनिक परिवर्तन करके कोई भी तीसरी, तीसरा ईंधन प्राप्त किया जाता है तो उसे ही द्वितीयक ईंधन या निर्माणित ईंधन अथवा शोधित ईंधन कहा जाता है। कहने का मतलब ये है कि वह ईंधन जो विभिन्न प्रक्रमों के द्वारा प्राकृतिक ईंधनों या कच्चे ईंधनों से बनाए जाते हैं तो उन्हें ही निर्माणित ईंधन या शोधित ईंधन या मैन्युफैक्चर्ड फ्यूल कहा जाता है। तो निर्माणित ईंधन या शोधित ईंधन कहलाते हैं वही, यानी कि चारकोल है, कोक है, पेट्रोल है, डीजल है, मिट्टी का तेल है, जल गैस है, कोल गैस है, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये निर्माणित ईंधन होती हैं या शोधित ईंधन होती हैं, या इन्हें ही सेकेंडरी फ्यूल्स या द्वितीयक ईंधन कहा जाता है। चाहे कोल गैस हो, जल गैस हो, प्रोड्यूसर गैस हो, ये सभी निर्माणित ईंधन या शोधित ईंधन या द्वितीयक ईंधन कहलाते हैं। क्योंकि कोल गैस जो होती है ये कोयले को वायु की अनुपस्थिति में उच्च ताप पर गर्म करके बनाई जाती है, यानी जो कोयला होता है उसको वायु की अनुपस्थिति में, एब्सेंस में उच्च ताप पर गर्म किया जाता है, तब कोल गैस बन जाती है। ऐसे ही अगर जल गैस को देखा जाए तो जो जल गैस है, जो वाटर गैस है, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण होती है। कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सी ओ प्लस एच टू ओ का मिश्रण होती है। और ये कैसे बनती है? सफ़ेद तप्त कोक पर भाप प्रवाहित करके बनाई जाती है। जो सफ़ेद तप्त कोक होती है उस पर भाप प्रवाहित कर दी जाती है और बन जाती है। ऐसे अगर प्रोड्यूसर गैस को देखा जाए तो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का मिश्रण होती है, यानी सी ओ और एन टू का मिश्रण होती है, जो लाल तप्त कोक पर वायु प्रवाहित करके बनाई जाती है। तो ये इस प्रकार से कहने का मतलब ये हुआ कि जब ईंधन को विभिन्न प्रक्रमों के द्वारा, यानी प्राकृतिक ईंधनों को विभिन्न प्रक्रमों के द्वारा बनाया जाता है, दूसरी चीज दूसरे ईंधन के रूप में बनाया जाता है, तो उसे ही निर्माणित ईंधन या द्वितीयक ईंधन कहा जाता है। तो इसके अंतर्गत चारकोल, कोक, पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, जल गैस, कोल गैस आदि सब आएंगे। चलिए अब आते हैं भौतिक अवस्था के आधार पर। तो भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधनों को तीन भागों में बांटा गया था, ठोस ईंधन, द्रव ईंधन और गैसीय ईंधन। तो पहले ठोस ईंधन को समझ लेते हैं, यानी सॉलिड फ्यूल क्या होते हैं इनके बारे में जान लेते हैं। तो इस प्रकार के ईंधन ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। जैसा कि नाम से ही जानकारी हो जाती है ठोस ईंधन यानी ऐसे ईंधन जो ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, ठोस ईंधन या सॉलिड ईंधन कहलाते हैं, सॉलिड fuels कहलाते हैं। जैसे कौन-कौन से? लकड़ी, कोयला, चारकोल, पैराफिन, मोम, ये जो होते हैं ये ठोस ईंधन होते हैं, चाहे वो लकड़ी हो, कोयला हो, ये सारे क्या हैं, ठोस ईंधन हैं। फिर दूसरा है द्रव ईंधन या तरल ईंधन या लिक्विड fuels. तो इस प्रकार के ईंधन द्रव अवस्था में पाए जाते हैं, यानी ऐसे ईंधन जो द्रव अवस्था में पाए जाते हैं द्रव ईंधन या तरल ईंधन कहलाते हैं या लिक्विड fuels कहलाते हैं। जैसे मिट्टी का तेल, पेट्रोल, डीजल, अल्कोहल तथा द्रवित हाइड्रोजन, ये सभी द्रव ईंधन के अंतर्गत आते हैं। फिर तीसरा है गैसीय ईंधन, गैसियस fuels. तो वे ईंधन यानी जो गैस अवस्था में पाए जाते हैं गैसीय ईंधन कहलाते हैं, यानी वह ईंधन गैसीय अवस्था में होते हैं, जैसे प्राकृतिक गैस, तरल पेट्रोलियम gas, coal gas, producer gas, जल गैस, बायोगैस जिसे गोबर गैस कहते हैं। गोबर गैस पर मेरे चैनल में फुल वीडियो पिछले दिन अपलोड किया है मैंने, आप जा कर के देख सकते हैं। एसिटिलीन तथा हाइड्रोजन गैस, ये सब गैसीय ईंधन होते हैं, चाहे वो प्राकृतिक गैस हो, तरल गैस हो, तरल पेट्रोलियम गैस हो, यानी एलपीजी जो होती है। तो इन सब के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अलग-अलग अपलोडेड हैं, आप जा कर के देख सकते हैं। तो इस प्रकार से भौतिक अवस्था के आधार पर तीन प्रकार के हो गए, ठोस ईंधन, द्रव ईंधन और गैसीय ईंधन। जबकि मूल रूप अथवा उत्पत्ति के आधार पर मैंने ईंधन दो प्रकार के बताए, प्राकृतिक ईंधन और निर्माणाधीन ईंधन, यानी कच्चे ईंधन और शोधित ईंधन, जिनको मैंने प्राथमिक ईंधन और द्वितीयक ईंधन के रूप में भी आपको बताया था। चलिए अब आपको बताते हैं कि ईंधन का महत्व क्या है, यानी इम्पोर्टेंस ऑफ fuels क्या होते हैं। तो ईंधन से हमें ऊष्मीय ऊर्जा प्राप्त होती है। ऊष्मीय ऊर्जा यानी गर्मी वाली ऊर्जा प्राप्त होती है, जिसे यांत्रिक ऊर्जा या वैद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है। यानी इस ऊष्मीय ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा या वैद्युत ऊर्जा में बदल सकते हैं। इसीलिए जो ईंधन होता है ये हमारी आवश्यकताओं को पूरा करता है, हमारे दैनिक जीवन में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्यों? क्योंकि इसे यांत्रिक ऊर्जा और वैद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है। इसलिए तो हमारे घरों में खाना पकाना, वस्तुएँ गर्म करना, प्रकाश करने के लिए ईंधन का उपयोग करना आदि आप देखते होंगे, खाना पकाते हैं, वस्तुओं को गर्म करते हैं, प्रकाश के लिए भी ईंधन का उपयोग किया जाता है। ऐसे ही लकड़ी, कोयला, मिट्टी का तेल, इन सब चीज़ों का प्रयोग करते हैं, गोबर के उपलों का प्रयोग करते हैं, बायोगैस तथा कुकिंग गैस, ये सब सारी चीज़ों का प्रयोग करते हैं भोजन पकाने के लिए, यानी किया जाता है बायोगैस का या कुकिंग गैस का, यानी एलपीजी का। जल, थल तथा वायु में चलने वाले जो परिवहन के साधन विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे मोटर कार है, वायुयान है, स्कूटर के लिए है, पेट्रोल ईंधन के काम में आता है। ऐसे ही बस, ट्रक, रेलगाड़ी तथा समुद्री जहाज़ के लिए डीजल की आवश्यकता होती है, यानी डीजल जैसे ईंधन की आवश्यकता होती है जो इसके द्वारा चलते हैं। विभिन्न उद्योगों में भी ईंधन की आवश्यकता होती है, जैसे कारखानों में बॉयलरों में कोयला ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर कोयले से कारखानों के ये बॉयलर को चलाया जाता है। तेल है, प्राकृतिक गैस जैसे ईंधन को जलाकर गर्म किया जाता है तेल को। बहुत से उद्योगों में वैद्युत शक्ति की भी आवश्यकता होती है, यानी विद्युत शक्ति की आवश्यकता होती है, ज़रूरत होती है। विद्युत उत्पादन के लिए भी ताप विद्युत घरों में कोयला और प्राकृतिक गैस जैसे ईंधन की आवश्यकता होती है। यानी जहाँ पर बिजली बनाई जाती है वहाँ पर भी कोयला की आवश्यकता होती है, प्राकृतिक गैस की आवश्यकता होती है। ऐसे ही अंतरिक्ष में छोड़े जाने वाले रॉकेटों को चलाने के लिए भी कृत्रिम रबड़ यानी थायोकोल जो होता है तथा द्रवित हाइड्रोजन जैसे विशेष ईंधन उपयोग में लाए जाते हैं। तो इस प्रकार से ईंधन के बहुत सारे उपयोग हैं, बहुत सारे महत्व हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंस ऑफ fuels के बारे में मैंने आपको बताया, आशा है आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।